आइए इस वीडियो में हम जानेंगे कि तीसरी आंख क्या है और इसे कैसे सक्रिय करें तथा इसे सक्रिय करने पर क्या होता है। तीसरी आंख, जिसे अक्सर आध्यात्मिक आंख या आध्यात्मिक दृष्टि कहा जाता है, एक अदृश्य ऊर्जा केंद्र है जिसे हमारे शरीर के मध्य भाग में भ्रूमध्य, दोनों भौहों के बीच स्थित माना जाता है। यह आध्यात्मिकता और चेतना का प्रतीक है और इसे अजना चक्र, आज्ञा चक्र भी कहा जाता है। हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और यौगिक परंपराओं में तीसरी आंख को उच्चतर चेतना, अंतर्दृष्टि और आध्यात्मिक ज्ञान के द्वार के रूप में देखा जाता है। तीसरी आंख को कैसे सक्रिय करें? नियमित ध्यान और मेडिटेशन अभ्यास से तीसरी आंख को सक्रिय किया जा सकता है। यह मन को शांति प्रदान करता है और ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है। आरामदायक स्थिति में बैठें, आंखें बंद करें और अपने ध्यान को भ्रूमध्य पर केंद्रित करें। धीरे धीरे गहरी सांस लें और छोड़ें। मन को शांत और विचारों से मुक्त रखें। ओम मंत्र का जाप। ओम मंत्र का जाप भी तीसरी आंख को सक्रिय करने में सहायक होता है। यह मंत्र एक शक्तिशाली ध्वनि है जो हमारे शरीर की ऊर्जा को संतुलित करता है। ओ जाप विधि: आरामदायक स्थिति में बैठें, आंखें बंद करें और ओम का उच्चारण करें। इसे नियमित रूप से दिन में कुछ समय के लिए करें। प्राणायाम। प्राणायाम, विशेष रूप से नाड़ी शोधन प्राणायाम, अनुलोम विलोम, शरीर में ऊर्जा का संतुलन बनाता है और तीसरी आंख को सक्रिय करने में सहायक होता है। ओ प्राणायाम विधि: एक नासिका को अंगूठे से बंद करें और दूसरी से गहरी सांस लें। फिर उस नासिका को बंद करें और पहली से सांस छोड़ें। इसे दोनों नासिकाओं से बारी बारी से करें। आहार और जीवन शैली। स्वस्थ आहार जिसमें ताजे फल, सब्जियां और पर्याप्त जल शामिल हो और एक संतुलित जीवन शैली तीसरी आंख को सक्रिय करने में मदद करती है। कृतज्ञता और सकारात्मकता। कृतज्ञता और सकारात्मक दृष्टिकोण रखने से मानसिक शांति और आंतरिक संतुलन प्राप्त होता है, जो तीसरी आंख को सक्रिय करने में सहायक होता है। तीसरी आंख सक्रिय होने पर क्या होता है? 1. अंतर्दृष्टि और स्पष्टता। तीसरी आंख सक्रिय होने पर व्यक्ति की अंतर्दृष्टि बढ़ जाती है और वह जीवन के गहरे सत्य और रहस्यों को समझने में सक्षम हो जाता है। 2. आध्यात्मिक जागरूकता। व्यक्ति उच्चतर आध्यात्मिक जागरूकता प्राप्त करता है और ब्रह्मांड की ऊर्जाओं के साथ सामंजस्य स्थापित करता है। 3. सपनों की स्पष्टता। सपने अधिक स्पष्ट और अर्थपूर्ण हो जाते हैं, जिससे व्यक्ति उन्हें बेहतर ढंग से समझ और व्याख्या कर सकता है।
4. मानसिक शांति और संतुलन। मानसिक शांति और संतुलन में वृद्धि होती है, जिससे व्यक्ति तनाव और चिंता से मुक्त रहता है। 5. आंतरिक ज्ञान। व्यक्ति अपने आंतरिक ज्ञान और सहज बुद्धि तक पहुंच प्राप्त करता है, जिससे जीवन के निर्णयों में मदद मिलती है। 6. परिवर्तन और सुधार। व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन और सुधार देखने को मिलते हैं, जैसे कि बेहतर रिश्ते, सफलता और स्वास्थ्य। तीसरी आंख को सक्रिय करना एक आध्यात्मिक यात्रा है, जिसे धैर्य और नियमितता के साथ किया जाना चाहिए। इसके माध्यम से व्यक्ति अपने आंतरिक और बाहरी जीवन में गहरा बदलाव अनुभव कर सकता है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें। अपने अनुभव और सवाल कमेंट में बताएं। धन्यवाद।